Arbi Masala Tikka. अरबी को कुकर में एक सीटी देकर उबालिए। मसाला हरा धनिया पत्ता, हरी मिर्च, लहसुन और अदरक से बनेगा। उबलने के बाद अरबी को छील लीजिए और गरम अरबी को ही अपने हाथ से प्रेस करते हुए थोड़ा सा दबा दीजिए। और अरबी इस तरीके से प्रेस करने के बाद शेप ले लेगी। यह सिर्फ गरम अरबी में ही प्रेस करा जा सकता है। अगर अरबी ठंडी हो गई तो वो प्रेस होके इस तरीके की शेप नहीं ले पाएगी। तो तुरंत ही गरम अरबी को प्रेस करके इस तरीके की शेप दीजिए। अब आप अपने इस मसाले को मिक्सी के अंदर ग्राइंड कीजिए। अब आप एक कढ़ाई में तेल गरम कीजिए। तेल गरम होने के बाद अपने इस मसाले को कढ़ाई में डाल दीजिए और मसाले को अच्छे से भूनें। अब आप मसाले में सबसे पहले लाल मिर्च डालिए। उसके बाद उसमें गरम मसाला ऐड कीजिए। फिर आप उसमें डालिए धनिया पाउडर। बाद आप उसके अंदर मेरा फेवरेट पाव भाजी मसाला ऐड कीजिए और उसके बाद मेरा फेवरेट राजमा मसाला भी। उसके बाद आमचूर और चाट मसाला भी ऐड कीजिए। उसके बाद प्याज और लहसुन का पाउडर भी ऐड कीजिए और सबसे लास्ट में उसमें नमक मिलाइए। और इसके बाद उस मसाले को सारी अरबी के साथ बहुत अच्छे से मिक्स कर दीजिए। बहुत अच्छे से उसको अपने हाथ से हिलाइए। उसके बाद कढ़ाई में तेल को गरम कीजिए और अरबी को उसके अंदर डालिए। इसको डीप फ्राई करेंगे। फ्राई होने के बाद अरबी कुछ इस तरीके से बन जाएगी। फिर आप अरबी पर चाट मसाला डालकर उसको हरी चटनी के साथ सर्व कीजिए। आपकी Arbi Masala Tikka तैयार है।